नमस्कार, स्वागत है आपका D Focus में। मैं हूं प्रियंका और जैसा कि आप सब जानते हैं कि 20 सूत्री समिति को लेकर जो है लगातार बातें चल रही है, लगातार जो है बहुत जगह पर चर्चाएं चल रही है, सुर्खियों में ये खबर बनी हुई है कि आखिर कब 20 सूत्री समिति का जो है घोषणा की जाएगी Bokaro में। लेकिन मैं आपको बता दूं कि 24 जिले आते हैं झारखंड में, जिसमें कि 10 जिलों में 20 सूत्री समिति की घोषणा कर दी गई है। और सबसे बड़ी बात मैं इसमें आपको बताऊं कि 24 जिलों में से जो 10 जिले हैं वो कांग्रेस को दिए गए हैं, कांग्रेस के जिम्मे हैं। जेएमएम को 13 जिले जो है जेएमएम के जिम्मे दिए गए हैं और आरजी आरजेडी को एक जिला दिया गया है। और लेकिन अभी हम Bokaro में है तो हम Bokaro की बात करेंगे, जहां की बहुत ज्यादा चर्चाएं चल रही है कि 20 सूत्री जो है उसकी घोषणा होगी, किसे इसका उपाध्यक्ष बनाया जाएगा और इसमें कई बड़े नाम निकलकर सामने आ रहे हैं और हम इस पर चर्चा करेंगे और हम आपको बताएंगे कि किन जो तीन नाम है उनकी चर्चाएं चल रही है, बहुत अटकलें लगाई जा रही है कि शायद वो जो है उन तीन नाम में से कोई एक जो हो वो उपाध्यक्ष बन सकते हैं इस बार 20 सूत्री के। इस चर्चा का हम आपको बताएंगे, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि हम Bokaro में हैं और हम Bokaro की बात करेंगे और Bokaro में जो है इसका जिम्मे जिम्मा जो है 20 सूत्री का वो कांग्रेस को दिया गया है। कांग्रेस में वो कौन तीन से बड़े नाम हैं जो कि निकल कर सामने आएंगे और उपाध्यक्ष का पद ग्रहण करेंगे। हमारे साथ मौजूद है हमारे दो वरिष्ठ पत्रकार, हमारे वरिष्ठ पत्रकार राम नारायण शर्मा जी, साथ ही हमारे मैनेजिंग एडिटर Himanshu जी। इनसे हम जानेंगे और चर्चा करेंगे कि आखिर वो तीन बड़े नाम कौन है जो 20 सूत्री में शामिल होने जा रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रियंका। सबसे पहले Bokaro स्टील सिटी के तमाम दर्शकों को नए साल की ढेर सारी शुभकामना, क्योंकि बहुत सालों के बहुत दिनों के बाद हम लोग सब एक साथ मिलकर कार्यक्रम में आए हैं। और आपने जिस खबर को अभी ब्रेक किया है, ये Bokaro जिले की सबसे बड़ी खबर है, क्योंकि Bokaro जिले में जितने भी कांग्रेसी हैं सबकी नज़र इसी घोषणा पे लगी हुई है कि आखिर कब बीस सूत्री की घोषणा होगी और कौन बनेगा अगला उपाध्यक्ष। क्योंकि Bokaro में कांग्रेस पार्टी काफ़ी मजबूत स्थिति में है। का, कांग्रेस पार्टी के कई कार्यकर्ता प्रखंड से लेके गांव से लेके शहर में तमाम जगहों पर कांग्रेस अच्छे मजबूत स्थिति में Bokaro स्टील सिटी में है। आपने देखा होगा कि विधानसभा में निन्यानवे हजार वोट कांग्रेस को आया था। कांग्रेस सेकेंड स्थान पर जरूर रही थी, लेकिन कांग्रेस काफी मजबूत स्थिति में Bokaro में है। और बीस सूत्री का Bokaro जिले का कोटा मिलना और Bokaro जिले के प्रदेश अध्यक्ष का गृह जिला होना ये भी इम्पोर्टेंट है। इसलिए तमाम लोगों की यहाँ नज़र बने हुए है कि आखिर प्रदेश अध्यक्ष अपने गृह जिले में किसे अपना सेनापति चयन करेंगे, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार किसी किसी समिति की घोषणा हो रही है और बहुत महत्वपूर्ण है ये बीस सूत्री का जो समिति है, क्योंकि इस पे तमाम लोगों की नज़र है।
अब ये कहना कि कौन तीन बड़े नाम होंगे हमारे लिए भी काफी कठिन था, क्योंकि अभी हम इसकी पुष्टि नहीं कर रहे हैं। जो क्षण की खबरें आ रही है, यहाँ से लेकर रांची तक जो चर्चाएँ हो रही है, उस पे ही आज हम बात कर रहे हैं और सूत्रों के हवाले से ये खबर दिखा रहे हैं। लेकिन हम अपने दर्शकों को और कांग्रेस के जितने भी कार्यकर्ता नेता देख रहे हैं उन्हें हम कहना चाहेंगे, हम इस खबर पे कहीं से मोहर नहीं लगा रहे हैं कि ये खबर पक्की है और यही लोग बन पाएंगे। हम एक अनुमान लगा रहे हैं और अनुमान जब भी D Focus ने लगाया है तब तक वो अनुमान जरूर पूरा हुआ है, ये तमाम लोग जानते हैं। तो अनुमान हम पहला नाम आपको बताने जा रहे हैं प्रियंका कि 20 सूत्री में Bokaro में अगर 20 सूत्री के उपाध्यक्ष कोई बन सकते हैं तो वो पहला नाम है Bokaro के जिला अध्यक्ष मंजूर अंसारी का।
आपने सुना कि जो पहला नाम है वो मंजूर अंसारी जी का निकल के आ रहा है, जो कि जिला अध्यक्ष है Bokaro कांग्रेस के, और इनका नाम सबसे ऊपर में आ रहा है क्योंकि ये जिला अध्यक्ष तो है ही और ये गृह जिला से जो जिनका जैसे कि Himanshu जी ने बोला प्रदेश अध्यक्ष के गृह जिला से ही ताल्लुक रखते हैं और ये यहीं पर रहते हैं और ये जिला अध्यक्ष भी है यहाँ के, और इनका जो पद है अभी फिलहाल Bokaro जिले में सबसे ऊपर में है। तो ऐसे अटकलें लगाई जा रही है कि जो मंजूर अंसारी है वो हो सकते हैं जिला अध्यक्ष, उपाध्यक्ष 20 सूत्री समिति के। और शर्मा जी, आप चंदन क्यारी से बिलोंग करते हैं, वहां पे क्या अटकलें लगा, लगाई जा रही है, किसका नाम आगे आया जा रहा है?
सबसे पहले तो D Focus परिवार की तरफ से समस्त दर्शकों को नमस्कार, जोहार। जैसा कि आपको जानने की ज़रूरत है कि ये जो 20 सूत्री समिति की घोषणा सरकार की तरफ से हो रही है प्रियंका, सरकार पर बहुत ज़्यादा दबाव भी रहा है कि दो साल आपके कार्यकाल के हो गए और आप 20 सूत्री तक का गठन नहीं कर पाए प्रदेश में, तो किस तरह का मैसेज सरकार प्रदेश के लोगों को देगी? क्योंकि 20 सूत्री ही नहीं होगा तो सरकार की योजनाओं को जन जन तक कैसे ले जाएंगे और मॉनिटरिंग कौन करेगा जिले में? तो इससे लेकर दबाव था। इसी को चलते देखा होगा कि आपने कुछ समय पहले आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम हेमंत सोरेन जी के द्वारा चलाया गया और नए साल में, नए साल के पहले सप्ताह से ही सरकार ने 20 सूत्री के समिति के अलग-अलग जिलों की घोषणा शुरू कर दी है। कई जिलों की घोषणा हो गई है। Bokaro जिला, चूंकि कहा जाता है कि Bokaro जिले में झारखंड मुक्ति मोर्चा उतनी मजबूत स्थिति में नहीं है राजनीतिक स्तर पर कहा जाए तो, और कांग्रेस के यहाँ अभी एक वर्तमान में विधायक भी हैं Bokaro विधानसभा क्षेत्र, जैसा कि हमारे प्रबंध संपादक जी ने बताया कि यहाँ से उनके जो कैंडिडेट रही है Bokaro विधानसभा से सेकंड पोजीशन में रही है, और उसके बाद सभी प्रखंडों में आप जाएंगे तो कांग्रेस की अच्छी खासी टीम है, और उस टीम को देखते हुए उसके साथ ही साथ प्रदेश अध्यक्ष का गृह जिला भी संजोग से है यही Bokaro जिला, तो ऐसे में Bokaro जिले की जिम्मेदारी, उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी कांग्रेस पार्टी को दी गई है और हमें उम्मीद है कि कांग्रेस पार्टी के जो बड़े नाम है उनमें से ही कोई चेहरा इस पद को सुशोभित करेगा। और जैसा कि आपने पूछा चंदन क्यारी प्रखंड, ऐसे Bokaro जिले में नौ प्रखंड है प्रियंका, लेकिन चंदन क्यारी प्रखंड से भी एक बड़ा नाम इस समिति को लेकर सामने आ रहा है और वो सभी जानते हैं कि वो बड़ा नाम है देवाशीष मंडल नामक इनके प्रखंड अध्यक्ष भी है कांग्रेस पार्टी के चंदन क्यारी से, उनका नाम सामने आ रहा है। और जैसा कि आपने देखा होगा अभी जो बनभोज हुआ था कांग्रेस पार्टी का चंदन क्यारी में 2 जनवरी को, उसमें कुछ सुगबुगाहट भी नजर आई थी और उसी को देखते हुए लोग कयास लगा रहे हैं कि इस समिति में अगर किसी प्रखंड कमेटी के सदस्य को जगह दी जाएगी उपाध्यक्ष के पद पर तो देवाशीष मंडल भी इसमें आ सकते हैं, आगे उनका नाम भी इसमें शुमार हो सकता है। प्रियंका
जी बिल्कुल, जैसा दूसरा नाम आपने सुना है वो है चंदन क्यारी प्रखंड अध्यक्ष देवाशीष मंडल जी का नाम आगे आ रहा है, नाम सामने आ रहा है और इनके भी अटकलें लगाई जा रही है कि शायद ये भी उपाध्यक्ष पद से नवाजे जा सकते हैं 20 सूत्री समिति के। और लगातार ये बातें जो है चर्चा में है, सभी जगह माहौल जो है सिर्फ इसी पर चर्चा कर रहा है। जहां भी आप कांग्रेस पार्टी के लोगों को देखेंगे, चाहे कुछ नेताओं को देखेंगे, वो इसी मुद्दे पर चर्चा कर रहे हैं क्योंकि एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो कि सामने आ रहा है। और जैसा कि पहला नाम हमने बताया कि मंजूर अंसारी जो कि जिला अध्यक्ष उनका है, और दूसरा जो चंदन क्यारी प्रखंड अध्यक्ष देवाशीष मंडल, उनका नाम सामने आ रहा है। और ये अटकलें लगाई जा रही है, हमें खबर आ रही है, हम इसकी पुष्टि नहीं कर रहे हैं। और साथ में अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आखिर ये तीसरा नाम कौन सा है जो सामने आएगा।
देखिए, तीसरा नाम जो है जिसकी चर्चाएं हम लोग कर रहे हैं, पुष्टि नहीं कर रहे हैं, चर्चाएं कर रहे हैं। चर्चाएं इसलिए कर रहे हैं कि 2014 में इस नौजवान ने Bokaro की राजनीति में अपना कदम जरूर रखा था और पहली बार चुनाव लड़ने के लिए गए थे और पहली बार चुनाव लड़े थे, काफी कम वोट आया था, लेकिन लोगों को प्रभावित जरूर किया था अपने स्टाइल से। नॉमिनेशन के दिन से लेके अभी तक उन्होंने लोगों को प्रभावित किया है, अपने कपड़े पहनने का स्टाइल हो, चाहे बोलने का स्टाइल हो या चलने का स्टाइल हो, लोगों को कम समय में प्रभावित किया है उन्होंने। और पंद्रह, मुझे जहां तक याद है, पंद्रह के में उन्होंने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन किया था और कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन करने के बाद इन सात सालों में कांग्रेस पार्टी में उन्होंने लंबा समय दिया है। हर कार्यक्रम में वो दिखे हैं, उन्होंने बड़ा बड़े कार्यक्रम किया है और इनकी उनकी यही जो कांग्रेस पार्टी के प्रति जो समर्पण थी, इसको देखते हुए कांग्रेस पार्टी ने उन्हें बहुत जल्द पार्टी ज्वाइन करते के साथ ही चंद दिनों के बाद उन्हें जिला अध्यक्ष बना दिया था और ओबीसी मोर्चा का जिला अध्यक्ष बनाया था, जिनका नाम उमेश प्रसाद गुप्ता है। उमेश प्रसाद गुप्ता का नाम ये काफ़ी सुर्खियों में है कि वो भी बीस सूत्री समिति के उपाध्यक्ष बन सकते हैं, क्योंकि जहाँ तक उनके बड़े नेताओं से कनेक्शन है और ये चंद दिनों में, ये एक दो सालों में सरकार बनने के बाद उमेश प्रसाद गुप्ता का जिस तरह का पॉलिटिकल कनेक्शन देखा गया है, रांची आना जाना, मंत्रियों के साथ बैठना उठना, तो इसीलिए अनुमान लगाया जा रहा है कि उमेश प्रसाद गुप्ता भी अगले उपाध्यक्ष हो सकते हैं कांग्रेस पार्टी के, जिसकी पुष्टि हम नहीं कर रहे हैं, हम अनुमान लगा रहे हैं।
जी बिल्कुल, जो तीसरा नाम निकलकर सामने आ रहा है वो है उमेश प्रसाद गुप्ता जी का, जो कि ओबीसी विभाग के जिला अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी के, और लगातार अटकलें इनकी भी, इनके लिए भी लगाई जा रही है कि शायद ये भी उपाध्यक्ष बन सकते हैं, उपाध्यक्ष पद से इन्हें नवाजा जा सकता है। ले, लेकिन जैसा कि हम बार-बार आपको कह रहे हैं, हम इसकी पुष्टि नहीं कर रहे हैं, ये बस नाम सामने आए हैं इसलिए हम इस पर चर्चा कर रहे हैं। ये तीन नाम जो है ये सबसे टॉप पर चर्चाओं में है, इसलिए हम इसको आपके सामने रख रहे हैं, ना कि हम इसकी पुष्टि कर रहे हैं। उपाध्यक्ष कौन बनेगा अभी तक इसका फैसला नहीं हुआ है, लेकिन ये तीन नाम जो है बहुत चर्चा में है और पूरी उम्मीद जताई जा रही है कि इन तीन नाम में से ही कोई एक नाम है जो उभर कर आएगा और उपाध्यक्ष पद को संभालेगा। शर्मा जी, हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे और आपके माध्यम से बताना चाहेंगे कि आखिर हम ये 20 सूत्री की चर्चा क्यों कर रहे हैं, कितना महत्वपूर्ण होता है 20 सूत्री जिसका अभी तक गठन नहीं हुआ है यहाँ पे।
मैंने आपको पहले ही बताया प्रियंका जी, जिले की मॉनिटरिंग कमेटी होती है सरकारी योजनाओं की, जन कल्याणकारी योजनाओं की, उसकी मॉनिटरिंग के लिए सरकार की तरफ से बाकायदा इसका एक नोटिस जारी कर इसे गठित किया जाता है कि 20 सूत्री के जो उपाध्यक्ष होंगे, अध्यक्ष होंगे और जो सदस्यगण होंगे वो जिले की सरकारी जन कल्याणकारी योजनाओं की मॉनिटरिंग करेंगे। सरकार के समक्ष इसका नोटिस भेजेंगे कि सर, हमारे जिले में क्या कुछ काम हो रहा है, क्या कुछ नहीं हो पा रहा है। जन कल्याणकारी योजना जो सरकार के द्वारा अधिकारियों के माध्यम से प्रदेश में और जिलों में लागू की जाती है, उसका कितना कुछ लाभ ग्रामीण स्तर में आम जनों को मिल पा रहा है, उसको देखते हुए बेहद ही महत्वपूर्ण ये समिति है जिसकी घोषणा पहले हो जानी चाहिए थी, लेकिन कोरोना को देखते हुए और प्रदेश सरकार ने पता नहीं किस कारण से इसको नहीं कर पाया, हो सकता है आपसी तालमेल नहीं बैठा पा रहे होंगे तीनों पार्टियां, उसको लेकर भी ऐसी स्थिति बनी होगी। लेकिन बेहद महत्वपूर्ण समिति होती है जिसके माध्यम से जन कल्याणकारी योजनाओं की मॉनिटरिंग एक तरह से सरकार के ही ये निचले स्तर के पदाधिकारीगण होते हैं जो सीधे सरकार को इसकी रिपोर्ट देते हैं। प्रियंका,
कितने दिन में, हालांकि लगभग जो होते हैं 20 सूत्री समिति का गठन कितने दिनों में हो जाना चाहिए, क्योंकि सरकार को 2 साल पूरे हो चुके हैं।
ये तो सरकार के विवेक पर निर्भर करता है कि वो किस तरह से आपसी तालमेल बैठाती है। अभी आप जैसे कि देख रही है कि यहाँ पर तीन पार्टियों के जॉइंट से सरकार बनी हुई है, ऐसे में तुरंत तो निश्चय नहीं हो पाएगा कि किसको किस ज़िले का ज़िम्मेदारी देनी है। उसके बाद पार्टी कार्यकर्ताओं, जिला अध्यक्ष और पार्टी नेताओं की सहमति लेनी पड़ती है, प्रदेश से लेकर केंद्रीय स्तर तक के नेताओं की सहमति लेनी पड़ती है। उसमें भी कुछ विलंब ज़रूर हुआ है, लेकिन दो साल बाद ही सही इस नए साल में अगर सरकार ने इसका प्रयास शुरू कर दिया और कई जिलों की घोषणा की है तो उम्मीद करते हैं कि जल्द ही Bokaro ज़िले की भी घोषणा होगी और हमारे ज़िले को जिसके जिम्मे सौंपा जाएगा वो व्यक्ति पूरी समर्पण के साथ ज़िले की जन कल्याणकारी योजनाओं को जन जन तक पहुंचाएगा। प्रियंका।
ये तीन नाम जो अभी हमने सामने रखे हैं, ये किस तरह से चर्चाओं में थी जो हमने इन्हें लाया, इन तीनों नामों को सामने, किस तरह की चर्चा चल रही है इन तीनों नामों पर?
देखिए प्रियंका, आपने महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा है कि आखिर क्यों, क्योंकि Bokaro ज़िले में कई कांग्रेस के दिग्गज नेता हैं, आखिर हम लोगों ने यही तीन नाम क्यों टीवी स्क्रीन पे लाया है और तीन नाम पे क्यों चर्चा कर रहा है, तो जरूर अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे और कांग्रेस पार्टी के जो नेता देख रहे हैं उन्हें भी जरूर बताना चाहेंगे। जो कार्यकर्ता है उनमें काफी उत्साह है कि आखिर अगला उपाध्यक्ष क्यों होगा, क्यों इन तीन नामों की चर्चा हम लोग कर रहे हैं। पहला नाम जो मंजूर अंसारी है, आखिर क्यों हम मंजूर अंसारी की चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि मंजूर अंसारी खुद अभी जिला के जिला अध्यक्ष हैं, वो क्यों बीस सूत्री के उपाध्यक्ष बनना चाहेंगे? कई मायने हैं इसके, कई चर्चाएँ हैं। तो हम अपने दर्शकों को बताना चाहते हैं कि कई साल पहले बिहार में देखा जाता था कि कांग्रेस पार्टी जब भी बीस सूत्री का गठन होता था या कांग्रेस पार्टी में यह फार्मूला पहले भी अपनाया गया है कि अगर बीस सूत्री का गठन होता था तो वो वहां के जो स्थानीय जिला अध्यक्ष जिले के हुआ करते थे उन्हें ही उपाध्यक्ष बना दिया करते थे, करते, किया करते थे, जिससे कोई विवाद नहीं होता था। अगर कांग्रेस ने इस फार्मूले को इस्तेमाल किया कि वहां के जहां के जिला अध्यक्ष है अगर उस जगह के जिला अध्यक्ष को ही बना दिया जाए तो कोई विवाद नहीं होगा, तो इस फार्मूले में सबसे फिट मंजूर अंसारी बैठते हैं। इसलिए ये पहला नाम मंजूर अंसारी का हम लोगों ने रखा है कि अगर इस फार्मूले को कांग्रेस पार्टी अपनाती है कि हर एक जिले में जिस दस जिला है उनके पास, उन जिलों में अगर जिला अध्यक्ष को ही फिट बैठाते हैं तो कोई विवाद और कोई चर्चा नहीं होगी। दूसरा जो सबसे बड़ा नाम है उमेश प्रसाद गुप्ता, जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं कि आखिर क्यों उमेश प्रसाद गुप्ता को ही बनाया जा सकता है। तो मंजूर अंसारी जो है, मंजूर अंसारी अगर इस पद पे नहीं काबिज होते हैं तो मंजूर अंसारी की पसंदीदा लोगों में उमेश प्रसाद गुप्ता भी हैं, क्योंकि मंजूर अंसारी और उमेश प्रसाद गुप्ता के काफी नजदीकियां हैं। कई कार्यक्रम में ये दोनों साथ साथ दिखते हैं, चाहे मंत्री आए, विधायक आए, कोई भी आए, मंजूर अंसारी और उमेश प्रसाद गुप्ता एक साथ जरूर दिखते हैं। चाहे सर्किट हाउस में गुलदस्ता लेके जाना हो या गुलदस्ता देना हो या मंत्रियों की गाड़ी से कहीं जाना आना हो, तो तमाम लोगों ने देखा है। उमेश प्रसाद गुप्ता अभी पॉलिटिकल कांग्रेस में एक चहेते चेहरे के रूप में है जो हर जगह फिट बैठ जा रहे हैं और काफी चर्चाएं हैं इनकी कि इस बार ये उपाध्यक्ष बन सकते हैं। लेकिन एक जो बड़ा नाम है जो सबसे छोटा नाम ज़रूर है, लेकिन सबसे बड़ा नाम बनकर उभरा है। आखिर क्यों चंदन क्यारी से देवाशीष मंडल का नाम उभर के आया है? आप ज़रूर शर्मा जी से जाने, शर्मा जी आपको बताएँगे कि आखिर शर्मा जी क्यों इस नाम पे इतना ज़ोर दे रहे हैं।
शर्मा जी, क्या बात है जो इस नाम पे जोड़ दे?
नहीं, बिल्कुल प्रियंका, जैसा कि हमारे प्रबंध संपादक ने सारे चीज़ों को जो प्रक्रिया के तहत इस पद का चयन होता है उसके आधार पर इन्होंने साफ साफ बताया कि जिला अध्यक्ष का क्यों चयन हो सकता है या उमेश प्रसाद गुप्ता जी का क्यों इसमें चयन हो सकता है, तो उसी तरह देवाशीष मंडल जी का इसमें क्यों चयन हो सकता है। इसको लेकर आपको ये जो Bokaro की राजनीति है और Bokaro और धनबाद हमारा जो संसदीय क्षेत्र है उसको देखने की जरूरत है कि उस संसदीय क्षेत्र को लेकर चूंकि कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी यहाँ से सांसद का चुनाव लड़ती है, ऐसे में चंदनकियारी का जो विधानसभा क्षेत्र है वहां से इस बार भी जो हमारे वर्तमान सांसद है एक लाख वोट मिला उनको। ऐसे में अगर कांग्रेस उस क्षेत्र को अछूता छोड़ती है तो उनके लिए आने वाले समय में लोकसभा के चुनाव में बड़ी विडंबना होगी। और इसको देखते हुए और जिस चेहरे की मैं बात कर रहा हूं देवाशीष मंडल की, काफी सौम्य स्वभाव के हैं, पार्टी के सभी कार्यक्रम बहुत ही सक्रियता के साथ करते हैं। आप किसी भी कार्यक्रम को देख लीजिए, चंदनकियारी प्रखंड में सबसे पहले कार्यक्रम कांग्रेस का नजर आएगा तो वही सभी लोगों को लेकर करते हैं, मिलकर करते हैं। और उसके साथ ही साथ अभी जो 2 जनवरी में आपने एक बड़ा कार्यक्रम देखा, चंदनकियारी विधानसभा में इस कार्यक्रम का होना कोई ऐसी मामूली बात नहीं है। उसमें खुद प्रदेश अध्यक्ष जी का आगमन होता है, पूरी प्रक्रिया के साथ सभी बड़े नेता उपस्थित होते हैं और उस कार्यक्रम में देवाशीष मंडल जी को अगुवाई करने दिया जाता है और खुद प्रदेश अध्यक्ष जी उनसे काफी देर तक घुल मिलकर बात करते हैं। तो इसको देखते हुए लोग ये कयास लगा रहे हैं कि आने वाले समय में हो सकता है कि हमारा जो Bokaro जिला का 20 सूत्री समिति बनेगी उसमें देवाशीष मंडल कहीं वो छुपा हुआ रुस्तम तो नहीं जो इस पद पर काबिज हो सकते हैं।
आप सर इस इन बातों से कितना इत्तेफाक रखते हैं?
नहीं देखिए, एकदम सही बात शर्मा जी ने जो बात बोला है, इस बात में काफी दम है, क्योंकि चंदन क्यारी विधानसभा एक ऐसा विधानसभा है जहां पे कांग्रेस बहुत ही कमजोर स्थिति में है। कांग्रेस को वहां मजबूती की काफी जरूरत है। और मैं आपको बता दूं कि जो प्रदेश अध्यक्ष है वो उनका गृह जिला है, उन्हें बखूबी मालूम है कि उनके गृह जिले में कांग्रेस पार्टी कहाँ कहाँ मजबूत है, क्योंकि हवाएं चल रही हैं, चर्चाएं चल रही है कि आने वाले समय में एमपी का चुनाव होने वाला है, कोई भी उम्मीदवार हो सकता है। मैं नाम नहीं बताना चाहूंगा, जो लोग हैं वो मेरे इशारे को समझ रहे हैं कि आखिर मैं किस पे चर्चा कर रहा हूं। तो उन्हें मालूम है कि अगर वो अगर चुनाव लड़ेंगे या लड़ने की इच्छा जाहिर कर रहे हैं तो पहले वो फील्ड को मजबूत करेंगे। तो उन्होंने फील्ड को मजबूत करने की तैयारी शुरू कर दी है। अगर ये नाम चंदन क्यारी से बाहर Bokaro के जिले में आता है तो आप समझ जाइए मेरे इशारे को कि प्रदेश अध्यक्ष ने एक दाव खेला है, एक कार्ड खेला है, उस कार्ड पे वो कितना खड़ा उतर पाएँगे, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन दो तारीख को जो पिकनिक हुई थी उसमें उन्होंने साफ तौर पे अपने भाषण में कहा था, अगर उनके भाषण को किसी ने सुना होगा तो उन्होंने साफ तौर पे कहा था कि मेरे आने वाले फैसले से कुछ लोग नाराज हो सकते हैं। तो उनकी नाराजगी का इशारा किधर था, ये समझने वाले जो पॉलिटिकल पंडित हैं वो समझ गए होंगे। तो ये नाम अगर बाहर निकल कर आता है, ये नाम अगर बाहर निकल के आता है तो आप समझ जाइए कि कांग्रेस पार्टी ने 2024 की तैयारी शुरू कर दी है और उन्हें 2024, क्योंकि धनबाद लोकसभा उनका पारंपरिक सीट रहा है, वहां से वो हमेशा जीतते आए हैं, लेकिन पिछले 10 सालों से वो हार रहे हैं। अब हार का कारण क्या है और प्रदेश अध्यक्ष 2024 की तैयारी में पूरी तरह जुट चुके हैं, अगर ये नाम बाहर आता है तो। जहां तक उमेश प्रसाद गुप्ता की हमने चर्चा किया था, तो उमेश प्रसाद गुप्ता का नाम आना एक और है, एक बात और है, क्योंकि देखिए उमेश प्रसाद गुप्ता जिस जाति से आते हैं, वैश्य परिवार से आते हैं, वैश्य परिवार कांग्रेस का वोटर नहीं होता है, कम होता है। माना जाता है कि वैश्य परिवार के लोग भारतीय जनता पार्टी के होता है। अगर उमेश प्रसाद गुप्ता को प्रदेश अध्यक्ष आगे करते हैं तो ये भी एक मास्टर कार्ड होगा, क्योंकि इन जाति के लोगों से समर्थन लेना, इनमें एक अच्छा मैसेज देना कि कांग्रेस पार्टी केवल चंद लोगों में बटा हुआ नहीं है, तमाम जाति के लोगों को सम्मान देता है। अगर इस जाति के लोगों को सम्मान मिलता है तो अगर उमेश प्रसाद गुप्ता को मिलता है तो ये भी एक मास्टर स्ट्रोक होगा। तो ये तीनों नाम जो हैं वो प्रदेश अध्यक्ष के दिमाग में चल रहे हैं। अगर ये तीनों नाम में से कोई नाम एक आता है तो आप समझिए कि ये मास्टर स्ट्रोक होगा प्रदेश अध्यक्ष का, जो इस नाम के बहाने उन्होंने अपने इरादे को साफ कर दिया है, बता दिया है कि कांग्रेस में हम कड़े फैसले लेंगे आने वाले समय में और कड़े फैसले के लिए लोग तैयार रहे। ये अनुमान हम कर रहे हैं, भरोसा नहीं दिला रहे हैं कि यही तीन नाम हो गए। कुछ चंद और नाम है बेरमो से जो आपके टेबल पे रखे हुए हैं, आप जरूर दर्शकों को बताएं कि ये नाम भी चर्चा में है।
जी बिल्कुल, और तीन नाम जो मेरे सामने रखे हुए बेरमो से हैं वो वो तीनों नाम को भी मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। गिरिजा शंकर पांडे जी का नाम आ रहा है सामने, कहा जा रहा है कि वो भी हो सकते हैं, उनके भी आगे आने की बात कही जा रही है। इसके अलावा जो महेंद्र विश्वकर्मा जी है उनकी भी आगे आने की बात कही जा रही है। एक और नाम जो सामने आ रहा है वो है श्यामल सरकार जी का। ये तीन नाम भी सामने आ रहे हैं, लेकिन जो सबसे आगे जो नाम है, ये तीन नाम जो आ रहे हैं जो खुद में एक बड़े नाम है, जिला अध्यक्ष जी का नाम आ रहा है, ओबीसी विभाग के जिला अध्यक्ष का और चंदन क्यारी प्रखंड अध्यक्ष का, यान इन तीनों का नाम जो सामने आ रहा है ये अपने आप में बड़े नाम है। और अटकलें यही लगाई जा रही है कि इन तीनों में से ही जो है उपाध्यक्ष सामने आएगा, लेकिन इन तीन नाम को भी चर्चा की जा रही है, इन तीन नामों पर भी कहीं ना कहीं चर्चाएं चल रही है, इसलिए हम इन तीनों नामों को भी आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन ये तीन नाम जो अपने में बड़े नाम है, ये पूरी कही जा रही है, ऐसी अटकलें, पूरी उम्मीद जताई जा रही है कि उपाध्यक्ष पद जो है इन्हीं को शायद मिले, इन्हीं को उनका उपाध्यक्ष पद से नवाजा जाए और इस समिति में इनको ये पद नवाजा जाएगा। और एक बड़ी जो मास्टर स्ट्रोक, जैसा कि सर ने कहा, ये हो सकता है अगर इन तीनों में से कोई एक नाम, जो तीनों बड़े नाम है, इसमें से किसी एक को अगर बनाया जाता है, क्योंकि बहुत चर्चा में है और बहुत कुछ बदलने वाला है इसके बाद जब ये उपाध्यक्ष।
चंद चंद, देखिए, चंद घंटों की बात है, कभी भी किसी भी पल Bokaro जिले का लिस्ट निकल सकता है। ऐसा नहीं हो कि हम लोग चर्चाएं कर रहे हो लिस्ट आ भी गया हो, क्योंकि चंद घंटों में शाम से पहले खुशखबरी Bokaro जिले को मिल सकती है। अगर आज शाम में नहीं तो कल, मतलब चौदह तारीख के पहले तमाम जिलों की लिस्ट को जारी करना है, जिसमें Bokaro भी है। लेकिन हमारे सूत्र जो बता रहे हैं कि आज Bokaro स्टील सिटी का वो लिस्ट जरूर निकलेगा, उसमें ये तीन बड़े नाम हो सकते हैं, बेरमो से ये तीन बड़े नाम हो सकते हैं और कई नाम हैं जिस पे चर्चाएं चल रही है। चंदन क्यारी से अजीत सिंह चौधरी हैं, जवाहर माता हैं, ऐसे कई नाम हैं, महावीर सिंह चौधरी हैं, ऐसे कांग्रेस पार्टी में कई चेहरे हैं, लेकिन ये तीन नाम जो है ये महत्वपूर्ण चर्चाएं में है और ये तीनों पर दाव खेला जा सकता है, ऐसा अनुमान हम कर रहे हैं जो हमारे सूत्र बता रहे हैं।
जी बिल्कुल, हम बार बार आपको बता रहे हैं कि हम सिर्फ चर्चाएं कर रहे हैं, इन लोगों का नाम आपके सामने रख रहे हैं, हम किसी की पुष्टि नहीं कर रहे हैं कि आखिर कौन जो है उपाध्यक्ष पद से नवाजे जाएंगे और किसी भी पल जो है इस 20 सूत्री समिति का जो लिस्ट है वो जारी हो सकता है और आपके सामने जरूर हम इसे जारी होते ही आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि उपाध्यक्ष पद पे कौन नवाजे गए हैं और कितना हमारा जो उम्मीद जताई जा रही है, क्या यही तीन नाम है या कोई और है, हम सभी चीज आपके सामने रखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। 20 सूत्री की गठन की आज हमने चर्चा की है और जो तीन बड़े नाम हमने आपके सामने रखे, एक बार फिर मैं उसे आपके सामने रखना चाहूंगी, वो है मंजूर अंसारी जी, जिला अध्यक्ष Bokaro कांग्रेस, उमेश प्रसाद गुप्ता जी जो कि ओबीसी विभाग के जिला अध्यक्ष हैं Bokaro कांग्रेस के, देवाशीष मंडल जी जो कि चंदनक्यारी प्रखंड अध्यक्ष है कांग्रेस के। और इन तीन बड़े नामों की चर्चाएं की जा रही है, अटकलें लगाई जा रही है और देखते हैं अब हम कि कौन होगा अब 20 सूत्री समिति का उपाध्यक्ष। कैमरामैन देवेंद्र के साथ मैं प्रियंका, D Focus.